ओम नमो भगवते वासु देवाय ओम स्री गणेशाई नमह बोलिये स्री सत्य नारण भगवाने की जे स्री सत्य नारण कथा अधियाई एक व्यास जी कहे छे कि अयोध्या पासे ना नेमी शारणियमा एक समये सोनक वगेरे रुषियो मढिया हता तेवधा रुषियोये सुत नामना पुराणीने प्रस्न पूछियो कि हे महामुनी कयु व्रत अने तप करवा थी मानस तारेलू मनवांचीत फड मेडवी सके छे त्यारे सुत जी कहे छे कि नारण मुनी आ प्रस्न विष्णु भगवानने पूछियो हतो भगवाने नारण जी ने कईयु हतो कि जे तमे हवे ध्यान पूर्वक्षांब्डो एक वक्षत नारण जी बिजा उपर उपकार करवानी भावना थी विवीद लोकमा फरता फरता मनुष्य लोकमा आवी पहुचिया जुदी जुदी योनियो मा उत्पन तहेला पोस्पोताना कर्मो थी दुखी थता अने अनेक दुखो मा थी यूक्त बधा लोकोंने तेमने जोया आ सर्व लोकोंना दुखोंनो चोकस नास कया उपाये थाई एवा मनना विचार करी तेजवकते नारद मुणी विश्यू लोकमा गया तेमने नायन भगवानना दर्शन करिया संक, चक्र, गदा, कमड आने वनमाडावती जे सोभे छे एवा सर्वतम भगवान स्री नारद ना दर्शन करी नारद जी तेमनी स्तुती करवाला गया त्यारे भगवान कहे छे, हे नारद जी तमे सामाटे ही आविया छो अने तमारा मनमा शूँ प्रशन छे, समे बधूर मने जणावो, हुँ आपने चोककस तेन उत्तर आपीस नारद जी कहे छे, कि मनुष्य लोक मा जुदी जुदी योनियो मा उत्पन थाई, अनेक प्रकार ना दुखो थी यूग छे तेमज पोते करेला पापो थी पीडाई रहिया छे, ये नात एम्या एदुखो कया टूका अने सरड उपाई थी सान थाई ते मने कहो त्यारे भगवान कहे छे, कि लोको ना हितनी इच्छा थी तमे सारू पूछियू छे जे करवाथी मानस मोह माथी छूटे छे, बधी पीडा माथी छूटकारो मेडवे छे, तेना विशिय हूँ तमने कहूँ छू आ एक महा पवित्र व्रद छे, अने शवर्क तथा मनेश्य लोकमा पंड दुल्लब छे हे वत्स आ सत्यनाण भगवाननु व्रद छे, तेने बराबर विधी पूर्वक करवाथी मानस आ लोकमा सूख भोगवी ने छेवटे मोक्षने पामे छे विष्णू भगवाननु आ वाक्ये साम्डी नारद मुनी कहे छे, कि सत्यनाण भगवानना एवरत नुँ फड सूँ छे, एनी कई विधी छे, अने एवरत कोने करियू हतू पगवान कहे छे, आ सत्यनारण नुब्रत, दूक, शोक, वगेरेने मटाडनार, धन्न तथा दान्यने वधारनार, एवो गणु उत्तम फड आपनारू छे आवरत स्त्रियोंने शोभागिय औने संतती आपवा वाडू छे, तेमज पूरुचोंने विजयापवा वाडू छे, गम्मेते दिवशे पूर्ण स्रध्धा थी आवरत करवू जोईये पोताना सगासबंधियो औने ब्राह्मनों साथे धर्मपरायन थै, सायमकाल वक्ते सत्यनाण भगवाननों पूजन करवू, पक्ति थी नेवेध्यमा केडा, काउनो रवो तथा घी दूत सवाया मापमालै सीरो बनावी भगवानने अर्पन करवानो, काउनो लोट न होई त चोखानो लोट, शाकर, खान, केक गोल आबदी वस्तिवो भेगी करी, सवाय धरावी जोये, लोकोनी साथे कथा साम्बडी ब्राह्मने शक्ति प्रमाने योग्य दक्षिनापवी, तेमत सगासबंधियो साथे ब्राह्मने भोजन करावू, सत्यन्याण भगवाननों प्रसा स्री सकंद पुराणना रिवाखन मा सत्यन्याण भगवाननी व्रतनी कथानो पहलो अध्याई समाप थाई जे, तो बोल ये स्री सत्यन्याण भगवान की, जे स्री सत्यन्याण कथा अध्याई बेह, गरीब ब्राह्मन अने कठ्यारानी वार्ता, सूत जी कहे छे, हवे हुँ आपने पेला आवरल जेने करियू हतू तेना विशे जणावू छू, सुन्दर कासी सहर मा रहेनारो एक ब्राह्मन खणूच निर्धन हतो, भूग तरस्ती व प्रुथ्वी पर भटक्या करतो, ते ब्राह्मन ने जोईने भगवाने रूप बदली, कहड़ा ब्राह्मन नु रूप लई, दरिद्र ब्राह्मन ने पूछिऊ, के ब्राह्मन तो दूखी एवो आप रुथ्वी पर सामाटे फरे छे, त्यारे ते दरिद्र ब्राह्मन कहे के हुँ अत्यत गरीब चुँ भिक्सा मागवा माटे प्रुत्वी पर फरुचु मारी आ गरीबी दूर थाई एवो कोई उपाई जणावो त्यारे भगवान सरूप ब्राम्हन कहे चे क्या कड़ युग मां सत्यरनार भगवान अज इच्छीत पूरुसात रूप फड आपना पूजन करवा थी प्रत्यक्ष फड मले चे औने ते भगवान रूपी ब्राम्हन ते दरिद्र ने कहे चे तु सत्यरनार भगवान नू व्रत आने पूजन सारी रिते कर कि जेथी तारा सर्वदूक दूर थसे ब्राम्हन ने ते व्रत नी विधिपन कार्जी थी समझावी अने वृत ब्राह्मन ना रुपवाडा स्थेनान भगवान वो ते अद्रश्य थाई गया। सवारे उठी हुँ सत्यनान भगवाननु व्रत करी सेवो द्रड संकल करी। ब्राह्मन रोजना नियम मुझे पिक्षा मागवानी करियो। तेज दिवसे ए ब्राह्मनने रोज करता पुषकर धन मड़िय। एटले तेने ते धन थी शगावाला मित्रों साथे सत्यनान भगवाननु व्रत करिय। कथा साम्बडी के जेती करीने थोडाज वखत मा ते दरिद्र ब्राह्मन दूख मा थी मुख्त थाई अगणी चंपतिनो मालिक थाई गयो। इना पुन्य थी ब्राह्मन सर्वपाप थी मुख्त बनी अत्यान दुरलब मोक्ष पदने पामियो। आवाद साम्बडी रूसियो कहे छे के हे मुणी ए ब्राह्मन पासोती सत्यन्यारण देवनू व्रत कोणे साम्बड़ियू हतू अने कोणे करियू हतू ते हवे अमे साम्बडवा इच्छिये। त्यारे सूत जी कहे छे हे मुणी ओ एक वक्षत ते स्रेष्ट ब्राह्मन पोताना वैभवना विस्तार प्रमाने पोताना सगा कुटंबी जनो साथे व्रत करवानी तयारी करतो हतो। ते वक्ते लाकडा वेश्नार कठ्यारो तिया आवियो औने लाकडानो भारो दर्वाजन बहार मुकी जिया भगवान सतिनार नी पुजा थती हती तिया गयो औने तरश्यो पण हतो। पंड तेने एक जित्थी तेने ब्राह्मन करेली पुजाविदी जोई अने व्रत नी विधी निहाणी। ते ब्राह्मन ने खुबज आदर सतकार्थी नमेशकार करी ने बोलियो कि हे ब्राह्मन आपास आनू व्रत करी रहिया छो तेनू सूफ वड मडे छे। ते ब्राह्मन कहे छे किया सतिनान भगवाननू व्रत छे। ती सर्वेच्छा पूर्ण करवा वाडू छे अने आ व्रत करवा थी मने पुषकर धन दानिय मडियो छे। त्यारे ते ब्राम्हन ते कठ्याराने पन वदिविदी जणावे छे, औने त्यार पछी कठ्याराये पन सत्यनाण भगवाननु व्रत करवानों संकल पली धो, ते भगवान सत्यनाणू नामनु श्मरण करता गरता एक सहर मा लाकडा वेचवा जाई छे, औने ते सहर मा तेने तेना लाकडानी बंबनी किम्मत मड़ी के जे माथी तेने केडा, शाकर, घी, दूद अने घौनो लोट टेमज अन्य पुझानी सामगरी लिधी बदी सामगरी खरिदीने पोताना घरे गयो अने शागा वाला बोलावी विधी पुर्वक तेने पन सत्यानाण भगवाननू व्रत करियो बुझा विधी करी अने व्रत कथा सामबडी ते पन सुख भोगवी छेवटे सत्या लोकमा गयो तो आप्रमाने सकंद पुराणे रेवाखन नो सत्यान कथानो बिजो अधियाई साइई समाप थाई छे तो बोल ये स्री सत्यानाराण भगवान की जे अतह स्री सत्यानाराण कथा अधियाई त्राण साधू वाणियानी कथा सूत जी कहे छे कि एक वखत उलका मूख नामनो राजा पोताना घरे भगवान स्री सत्यानाराण नू विधी पुरुवक पुझा विधी करी रईयो हतो त्यारे एक वाणियो त्या आवियो औने तेणे राजाने आ पुझा विधी करता जोयो त्यारे ते वाणियो राजाने पुझे छे कि तमे भक्ती साथे एक जीत्थी आ सूंकरी रहिया छो त्यारे राजा कहे छे कि हे साधू अत्यान तेजस्री एवा भगवान अने मने पूत्रादी मडे एवी इच्छा ती हुमारा कुटुम्बी जनो साथे आ व्रत करूँछू। त्यार पच्छी धर्मप्रमाने चालनारी एवी लिलावती पोताना पती साथे आनंदी मनवाडी थाई सत्यनारी कुरूपाथी एक दिवस ते सगरभा थाई। दसमे मासे तेने उत्तम कन्यानों जन्मत हयो औने ते अजवाडियामा चंद्रनी कडा जेम वदे तेम दरोज वद्वालागी। कन्यानों नाम कलावती राखिय। अने ते बच्छी लिलावती पोताना पतीने मदुर्वचने कईय। के हे स्वामी तमे जे वरतनों पूर्वे संकल्ब करियो हतो ते केम हवे तमे पूरो करता न थी। सादुवाणियां कईय। के हे प्रिये कन्याना विवास समय ए वरत हुँ जरूर करीज। आम पोतानी पत्नीने समझावी ते सादुवाणियो नगरमा गयो त्यार बाद कलावती कन्या पिताने गेर हवे मोटी थवालागी। ते कन्याने लगन करवा योग्य जोई तर्मजारनार ते सादुवाणिये तुरतज दूतने बोलावियो। दूतने जणावियो क्या आपनी कन्याना विवा माटे सारो वर्षो दिलावो। त्यारे ते दूत एक वाणियाना पुत्रने लई ते दूत पाच्वावे छे। त्यारे गुणवान, सुन्दर, अने नानी उमर ना ते वाणियाना पूत्र ने जोई, ते साधू वाणियाई पोताना सगा सबंधियों नी साथे मली, गणाज आनंद उल्ला साथे विद्धी पुर्वग, वाणियाना पूत्र साथे कन्या कलावतीनू लगना करियू। कन्याना विवास समये पन कर्मना अंतराये करिने ते साधू वाणियों, स्री सत्यनान भगवाननू उत्तम व्रत करवानू भुली गयो। ते थी सत्यनान भगवान हवे तिना परकोपाई मान थाई छे, अने आवातने घणा दिव स्विती गया पची, ते वाणियों पोताना जमाई साथे विपार करवा माटे अन्य देसमा जाई छे, के जे देसमा चंद्रकेतू राजानू राज हतू, हवे एक वकत एवो थयू के एक चोर ने पकडवा राजाना सिपायों तेनी पाचर दोडी रह या हता, ते जोई चोर ते यहां ससरो अने जमाई रेता हता, त्यां धन नाखी, छानो मानो त्यां थी नासी कयो, एटलामा जियाelson सजनवानियों त्या रहतो हतो, तिया एराजाना सिपायाई आवी कि माराज अमें बेचोर पकड़ी लाविया छी तेवने जोईने आप आगना आपो राजाय विचार करिया वगरज आगना आपी दिदी एटले राज दूतोये मजबूत रिते बांदी मोटा किल्ला वाडी जेलमा बन्ने ने पूरी दिदा सत्यनाण भगवान नी माया ने लिदे कोई तेमनू वचन सामबर्यूज नहीं उपर थी चंद्रकितु राजाय एमनू धन पन लै लिदू बिजी तरफ भगवान स्री सत्यनाण ना स्राप थी तेमना गरमास्त्री लिलावती पन घणी दूख थै घरमाजे धन हतू ते पन चोर चोरी गया मननी चिन्ता अने सरेना रोगो थी ते घेराई गया तेमज भूख तरस्ती अत्यन पिडाई अन्नी पन चिन्ता थै पड़ी कन्या कलावती पन आनी हती ते दरोज घेर घेर हवे बटकवा लागी भूख तरस्ती व्याकुड थै ती एक वकत एक ब्रामाणा करे गए त्यां त्याने सत्यनाण भगवाननू व्रद जोयू अने व्रद तथा पुजन जोताज गणो आनत पामी त्यां बेठी सत्यनाण भगवाननी कथा साम्बडी अने भगवानने प्राथना करी कि मारू दूख मटे ने मारा पिताजी अने मने स्वामी मने मड़ी जाए एवा आसिरवाद पगवान सी सत्यनाण पासे मागी ब्रामणे आपेलो प्रसात खाई रोजना करता मोडी रातरे घरे पाची फरी त्यारे कलावती कन्याने पूछे छे के पुद्री तू क्या गई हती त्यारे कन्या तरतज तेना माताने जणावे छे के माता ब्रामणने गेर इच्छा पूरी करवावाडू व्रत तथा पूजन अने कथा थती हती त्याहों बेटी हती आने पोता नी कण्यानू आ वाक्य साम्ब्री सादूवाणीनी तेस्त्रीपन आनन्थी शतिनान भगवाननू वरत करवा माटे तयार थाई पत्ती वरतास्त्री ये पोताना सगासबंधियों साथे वरत था पुझन्थी शतिनान भगवान हवे संतोष पामेचे अने व्रत्थी संतोस्मानी सतिनाण भगवाने राजा चंद्र केतुने स्वपन देखाडियू अने तिमा जणावियू के राजा ते केद करेला बन्ने वाणियाओने सवार मा तु छोड़ी देजे तेमनु जेपन केते धन लेदू छे ते बदूज पाचु आपी देजे अने जो तु एम नहीं करे तो तारा राजिय धन तथा पूत्रों नी साथे तारो नास थजे अने त्यार पजी सवार ना समय पोताना मानसोंने आगना करे के केदमा राखेला बन्ने वाणियाओने तरत छोड़ी मुको राजानु वचन साम्बडी राजाना मानस्वय बन्ने वाणियाओने राजा समक्ष लई आविया अने ते बन्ने वाणियाओने जोईने राजाय आदर सहित कहियो क्या बन्ने वानियाओने आजसुदी देवयोगे आ मोटु दूख प्राप थयू हतु पन हवे कोई भई न थी राजाय तेमनी बेडियो छोड़ी नाखी औने तेमनी नवा वस्तर तथा घरेना पेहरावी संतूष्ट करिया औने तेमनु जेपन कैं दहन लेदू हतु ते बम तो बोलिये स्री सत्यनारण भगवान की जे अतहस्री सत्यनार भगवान व्रत कथा अधियाई चार अवे ते साधुवानियों अने जमाई ते चंद्रकेतू राजाना राज्ये माथी निकड़ी पोताना घर तरफ जवा निकड़े छे खुब जदूर साधुवानियानु नाव दर्यामा आवी पहुचियू अने त्यारे भगवान सी सत्यनाराण ने इच्छा थाई के लाव आ बन्ने नी परिक्षा करू त्यारे भगवान सत्यनाराण सन्यासी बावा थाईने आवे छे अने पूछे छे के तमारा आवाहान मा सूँचे त्यारेत साधुवानियो तेमनी मश्करी करीन कहवा लागे छे के हे सन्यासी आप अमारा रूप्या लईलेवा मागो छो के सूँँ अमारी नावमा तो वेलाने पांदलाज छे एवी मश्करी भरेलू कठोर वचन सामड़ी साधु बावा सरूपे आवेला सत्यनार भगवान कहे छे के तारू वचन सत्य थाई अने आप्रमाने वचन कही ते सत्यनार भगवान त्यां थी दूर जहीने नदी किनारे तपश्या करवा बेसी गया अने भगवान जिवा गया के वाणियोत पोतानी नित्यक्रियाथी परवारी ने पोताना वहाणने हलकू थय गेलू जोई अत्यां त्विस्मय पाम्यों वहाण मा जुवे छे तो तेमा वेला अने पांदराज भरेला छे अने आ जोई तरतस बेभान थाई ते धर्ती पर पड़ी गयो त्यारे ते होश मा आवयो त्यारे तेनो जमाई कहे छे कि आपेला साधू बावाएज आपेलो स्राप छे एना बोलवा व्रमाने स्थयू छे ते बधूज करी सके छे तेमा संसाई न थी माटे आपने बन्ये तेमना सरने जवू पड़शे एटले आपनू धारेलू काम पार पड़शे पोताना जमाईनू वचन सांबली ते साधू बाणियो ते साधू बावा पासे जाई छे तेमने जोई भक्तिती तेमने नमेशकार करी आदर साथे कहवा लागियो के हे महराज तमे मारा अपरादनीक शमा करो मोटा सोक्थी गड़गडो थैने ते वारमवार मोटू दूख प्राप्त करियो छे भगवाननू आ वाक्य सांबली साधू वाणियो तेमनी स्तूते करवा लागियो ये भगवान आप मार्यू पर प्रशन थाव वू मारा वैभव विस्तार प्रमाणे तमारू पुजन करीज मारा वहान मा तहन वगेरे हुवा छता कपट भावती हुँ खोटू बोलियो माटे प्रभू मारू रक्षन करवा आपत समर छो एवु भक्तिपूर्वक सादूवान यानू वचन सांब्ली सत्यनाण भगवान प्रशन थया औने इच्छेत वर्दान आप्यू सादूवानियों हवे तेमनी नाव पासे जाई छे औने आवी ने जुवे छे तो नाव धन्थी परपूर थये लिहती सत्यनाण भगवाननी कृपाथी इच्छा अवे सफल थय औने तेथी तेने पोताना सगासबंदियों साथे विदी प्रमाने सत्यनाण भगवाननू त्याँ पूजन करियू अने त्यार पची ते पोतानी सहेर तरफ आवा माटे निकडि पडिया अने जेवू पोतानू नगर देखाई छे एवा तरतस तेमने पोताना घरे दूत द्वारा समाचार मुकलाविया अने ते दूत नगर मा जयी ते साधूवानियानी स्त्री तथा तेनी पुत्रीने समाचार आप्या कि साधूवानियों अने तेनों जमाई आपना नगर मा आवी पहुचिया छे अने आ समाचार सांब्लीज लिलावती खुबज आनन्त पामे तेने सत्यनाण भगवान नू व्रत तेज़ वक्ते पूझन करी पोतानी पुत्री ने कहिऊ कितू सत्यनाण भगवाननू पूझन कर मुतारा पिताना दर्शन करवा जावशु तू पन जल्दी थी आवजे माताना वच्चन साम्डी ते पुत्री पन सत्यनाण भगवाननू व्रत करी समाप्ति करी परन्तु प्रचाद लिधावगरत स्वामीनू दर्शन करवा तत पर थाई गए के जेना अप्राजनाकार ने भगवान सत्यनाण तेनाव पर कोपाई मान थया अने तेमना स्वामी जी वहाण माहतो तेने जमाई अने धन साथेज दर्यामा डुबाडी दिधा गणीच उतावडे आविली कलावती कनियाए पोताना स्वामीने जोयो नई गणा सोक थी ते रडवा लागी अने रडता रडता प्रुत्वी पर ढड़ी पड़ी आ घटना जोय सादू हाणियने थयू कि या नकी सत्यनाण भगवान आपनाव पर नाराज तया छे तेथी तेने आकासरव जोय मनोमन भगवान स्री सत्यनार ने कहे छे कहे प्रभू जो अमाराथी कोई पन भूलताई होई तो अमारी भूलनेक शमाकर जो उँँ आपनू विधी पूर्वक आकाठे पुझा करीस विधी करीस अने व्रत कथा करीस अने तियारी सत्यनार भगवान तेना परशंतूष ठाई छे अने कहे छे के हे सादुवानियां तारीकन्या मारो प्रसाद छोरी तेना पतिने अई ही जुवा आवी छे अने तेना कार्नेश आजे आ घटना बनी छे त्यारे तेक अनिया जल्दी थी घरे जई भगवान से सत्यराणनों प्रसाद ले छे औने सव लोको मा वेंचे छे अने त्यार पची फरी ज्यारे पोताना पतिने मलवावे छे तो धन्ती भरेलू बहान अने तेनों पति तियां हाजर होई छे अने आ गटना जोई सादूवाणियों अने तेनी पत्नी पन हवे खुबज घूस थाई छे अने विद्धी विदान प्रमाणे त्यां बेसी सत्यनाण भगवाननू व्रत पुजन विदी करे छे दर पूर्णी माना दिवसे अवे ते सत्यनाण भगवाननू व्रत पुजन विदी करवाला क्यों आन्ने कारणे सुख भोगवी छे उटेते मरण बाद सत्य लोकमा गयों तो आ प्रमाणे शकंद पुरानना रेवा खननों सत्यनाण भगवाननू विरत पुजन विद पुन्खस नामे एक राजा हयों ते प्रजानु पालन करभा हम्मे सा तत पर रेतो परन्तु एक वकत ते एक जंगल मा पशोनो शिकार करभा गयो हतो शिकार करता था कि ते एक जार नीचे बेठो अने तिया थोड़े दूरज गुवाडियाओ भगवान से सत्यनायनु पुझन करी रहा हता ते प्राजा अभिमान थी तियां गयो पन नहीं दूरती तेने नमेशकार पन न करिया अने गोवाडियाओ ज्यारे राजाने प्रसाद आपवाविया त्यारे तेमने प्रसाद नो पन इनकार करियो अने तेथीज सतिनाण भगवान तेना उपर कोपाई मान थाई छे तेना धन धान्यों नास करी तेना सो पुत्रों नो पन नास करे छे अने ज्यारे राजा पोता नगर मा पाचो आवे छे अने आबदी घटना जोवे छे त्यारे तेने विचार आवे छे क्या सतिनान भगवान नू तिरशकार करियो तेनू आ परिणाम छे તેતી ફरીતી તે જંગલ માવે છે અને તે ગુવાળ્યાઓ સાથે બેસી भक्ति युक थई, फड़ाप नारी आप वित्र कथा साम्ब्रेचे तेने फड़ाप नार सी सत्यन्यारण देव समर्द छे सत्यन्यार भगवानना प्रशात थी धन धानय नी प्राप्ती थाई छे जे दरिद्र होई ते दन मेडवे छे जे बंधन मा पड़ियो होई ते बंधन मा थी छूटी जाई छे, जे बई बीद थयो होई ते भई मा थी मुग्त थाई छे, ए सत्याजच्छे एमा कोई संसाई नथी सत्यान भगवाननू व्रत करनार मानस आ लोकमा इच्छित फढ़ भोगवी सत्या लोकमा जाई छे हुँ तमने पुर्वे जेमने शत्यनाण भगवाननों व्रत करियो हतू तेमना पुनर्जनवम क्या थया हता तेहवे कहुं छू महा बुद्धी साडी सतानन ब्राम्हन सत्यनान भगवाननो उत्तम व्रत करी सुधामा ब्राम्हन थयो तुंग दवज नामनो राजा बिजा जन्वमा स्वयम्भू मनू बनियो लाकडा वेचनार कठियारो केवड थयी भगवान स्री रामनी पुझा करी अन्ते वैकूट लोखने प्राप्थ जो तो अहिया स्री सकंद पूराणना रेवा खन्नो सत्यनान भगवाननी व्रत कर्थानो पांच मोध्याई समाप थाई छे तो बोल्य स्री सत्यनान भगवान की जै स्रीक्रस्न गोविंद हरे मुरारे एनात नारायन वाशुदेव हरे राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिष्ण हरे क्रिष्ण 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 हरे हरे नमक पार्वती पत्ये हर हर महादेव हर